प्यारे विद्यार्थियों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Golden Pathshala में। दोस्तों, राष्ट्रीय आय एवं योग्यता आधारित छात्रवृत्ति परीक्षा 2025 के लिए आज की वीडियो में सामाजिक विज्ञान का मॉडल पेपर सॉल्व करेंगे और इस मॉडल पेपर में लिए गए सभी प्रश्न आपकी परीक्षा की दृष्टि से मोस्ट इम्पोर्टेंट हैं और आप सभी के लिए ये प्रश्न एकदम यूनिक और नए प्रश्न हैं। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, साथ ही चैनल पर नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ एक बार ज़रूर शेयर कर दें। तो आइए देखते हैं बच्चों, पहला प्रश्न 146 नंबर है, निम्न में से किस देश में मध्य रात्रि को सूर्य दिखाई पड़ता है? नेपाल, न्यूजीलैंड, नॉर्वे या जापान? तो मध्य रात्रि में जो है नॉर्वे में सूर्य दिखाई देता है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक सौ सैंतालीस नंबर प्रश्न कहता है कि पृथ्वी अपने अक्ष के साथ कितने अंश का कोण तथा अपने कक्षा के साथ कितने अंश का कोण बनाती है? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आप इसको ज़रूर ध्यान रखेंगे। इसका बच्चों राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, तेईस पॉइंट पाँच डिग्री अपने अक्ष के साथ कोण बनाती है और छाछठ पॉइंट पाँच डिग्री अपनी कक्षा के साथ जो है कोण बनाती है। इसका बच्चों राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन है, भारत का मानक समय साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा के आधार पर निर्धारित किया जाता है, जो कि नगर से गुजरती है। अब किस नगर से गुजरती है मानक देशांतर रेखा? अहमदाबाद, औरंगाबाद, इलाहाबाद या जबलपुर? तो इसका बच्चों राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, इलाहाबाद के नैनी क्षेत्र से होकर गुजरती है भारत की मानक समय रेखा, जो साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर होती है। इसके बाद बच्चों प्रश्न संख्या एक सौ उनचास है, भाखड़ा नांगल बांध परियोजना के लिए किस नदी का उपयोग किया गया है? अर्थात भाखड़ा नांगल बहुउद्देशीय परियोजना किस नदी पर है? सतलज नदी, कोसी, महानदी, कृष्णा नदी। तो इसका बच्चों राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सतलज नदी पर स्थित है भाखड़ा नांगल बहुउद्देशीय परियोजना। इसके अलावा महानदी, महानदी पर हीराकुंड बांध बना हुआ है और कृष्णा नदी पर नागार्जुन बांध बना हुआ है, तो ये आप ध्यान रखिएगा। 150 नंबर प्रश्न है, भारत में कितने अभ्यारण्य तथा कितने राष्ट्रीय उद्यान हैं? यहाँ पर आपको बताना है कितने अभ्यारण्य और कितने राष्ट्रीय उद्यान हैं। ऑप्शन आपके पास हैं चार सौ नब्बे नवासी, चार सौ दस अट्ठानवे, नवासी चार सौ नब्बे या फिर अट्ठानवे चार सौ दस। तो बच्चों राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, चार सौ नब्बे अभ्यारण्य और नवासी राष्ट्रीय उद्यान है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब हो जाएगा।
एक सौ इक्यावन नंबर प्रश्न है, राष्ट्रीय राजमार्ग के मील का पत्थर में क्या निर्दिष्ट किया जाता है? अब यहाँ पर राष्ट्रीय राजमार्ग है तो नेशनल हाईवे लिखा होगा। क्या होगा? नेशनल हाईवे, एनएच, है ना। ऑप्शन नंबर इसका सी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। और आप सभी को लिखना है कि भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है। आंसर कमेंट सेक्शन में लिखना है। एक सौ बावन नंबर प्रश्न है, पृथ्वी पर कुल मंडल हैं, शेप्स कितने हैं? दो, पाँच, चार या तीन? तो इसका आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार। चार पृथ्वी पर कुल मंडल पाए जाते हैं, जलमंडल, वायुमंडल, स्थलमंडल और जैवमंडल। चार जो है मंडल आपके हो जाएंगे। तिरपन नंबर प्रश्न है, पृथ्वी की सतह से वायुमंडल का विस्तार लगभग कितने किलोमीटर तक है? सोलह सौ किलोमीटर, एक सौ साठ किलोमीटर, सोलह किलोमीटर या फिर छः सौ किलोमीटर। तो वायुमंडल का विस्तार बच्चों सोलह सौ किलोमीटर तक है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। एक सौ चौवन नंबर प्रश्न कहता है कि भूस्खलन के कारण कौन सी रेल परिवहन में बाधा उत्पन्न होती है? कोंकण रेलवे, सेंट्रल रेलवे, पूर्व रेलवे या पश्चिम रेलवे? तो इसका राइट आंसर बच्चों है option number A, Konkan railway जो है ये भूस्खलन के कारण बाधा में रहती है ज़्यादातर, इसीलिए ये प्रसिद्ध है। और कोंकण रेलवे स्टेशन आप ध्यान रखेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई बार प्रश्न ये पूछा जा चुका है। तो इसमें बाधा आती है भूस्खलन के कारण। एक सौ पचपन नंबर प्रश्न कहता है कि ज्वालामुखी के अंतः स्थिति में लावा ठंडा होकर में परिवर्तित हो जाता है। तो किसमें परिवर्तित होता है लावा ठंडा होकर? पारा, जस्ता, टिन प्लेटिंग या हीरा? तो इसका बच्चों सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, हीरे में परिवर्तित हो जाता है। एक सौ छप्पन नंबर प्रश्न कहता है कि विगत वर्षों में, विगत सौ वर्षों में तापमान में कितने डिग्री सेंटीग्रेड तक वृद्धि हुई है? Zero point six degree centigrade, six degree centigrade या सिक्स पॉइंट पाँच डिग्री सेंटीग्रेड या सात डिग्री सेंटीग्रेड। तो सौ वर्षों में लगभग तापमान में वृद्धि हुई है zero point six degree centigrade. Option number A इसका सही है। सत्तावन नंबर प्रश्न कहता है कि निम्नलिखित में कौन सी ग्रीन हाउस गैस नहीं है? तो कौन सी ग्रीन हाउस गैस नहीं है? कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन, क्लोरोफ्लोरोकार्बन या नाइट्रोजन। तो नाइट्रोजन जो है ये आपकी ग्रीन हाउस गैस नहीं है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही है।
एक सौ अट्ठावन नंबर प्रश्न कहता है कि संयुक्त राष्ट्र संघ ने किस तिथि को ओजोन दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की है? अर्थात किस दिन ओजोन दिवस के रूप में मनाया जाता है? सत्रह सितंबर, सोलह सितंबर, सत्रह अक्टूबर या सोलह अक्टूबर? तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, सोलह सितंबर को प्रतिवर्ष ओजोन दिवस के रूप में मनाया जाता है। उनसठ नंबर प्रश्न है, निम्न में से कौन हर्षवर्धन द्वारा रचित नहीं है? यानी कौन सी रचना हर्षवर्धन की नहीं है? नागानंद, हर्षचरित, रत्नावली या प्रियदर्शिका? तो इसका बच्चों राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, हर्षचरित जो है ये बाणभट्ट की रचना है। बाकी जो तीन दी गई हैं, नागानंद, रत्नावली और प्रियदर्शिका, ये हर्षवर्धन की रचनाएं हैं। ध्यान रखिएगा, हर्षचरित जो है ये बाणभट्ट की है और बाणभट्ट हर्षवर्धन के दरबारी कवि थे। एक सौ साठ नंबर प्रश्न है, प्राचीन भारत का अंतिम हिंदू शासक कौन था? हर्षवर्धन, पुलकेशिन द्वितीय, देवगुप्त या भास्कर वर्मन? तो अंतिम हिंदू शासक था हर्षवर्धन। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब हो जाएगा। एक सौ इकसठ नंबर प्रश्न कहता है कि गुलाम वंश के संस्थापक के रूप में कौन जाना जाता है? मोहम्मद गजनी, शहाबुद्दीन गौरी, कुतुबुद्दीन ऐबक या बलबन? तो कुतुबुद्दीन ऐबक को गुलाम वंश का संस्थापक के रूप में जाना जाता है और इसने बारह सौ छः ईस्वी में गुलाम वंश की नींव रखी थी। इसके बाद क्वेश्चन नंबर एक सौ बासठ है, अशोक ने कलिंग पर आक्रमण कब किया? दो सौ इकसठ ईसा पूर्व, दो सौ तिरसठ ईसा पूर्व, दो सौ पैंतालीस या दो सौ पचपन ईसा पूर्व? तो कलिंग का युद्ध अशोक ने लड़ा था दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में। इसका ऑप्शन नंबर ए सही जवाब हो जाएगा। और इस युद्ध में भीषण नरसंहार के कारण अशोक का हृदय विचलित हो गया था और फिर कभी भविष्य में युद्ध न लड़ने की घोषणा की थी और बौद्ध धर्म अपना लिया था। क्वेश्चन नंबर एक सौ तिरसठ है, किसके शासनकाल में पाटन के सहस्त्रलिंग झील का निर्माण हुआ था? सिद्धराज जयसिंह, कुमारपाल, भीमदेव या मूलराज सोलंकी? तो इसका बच्चों राइट आंसर है option number A, Siddharaj Jaisingh के शासनकाल में सहस्त्रलिंग झील का निर्माण हुआ था। एक सौ चौंसठ नंबर प्रश्न कहता है, किस वर्ष इब्राहिम लोदी एवं बाबर के मध्य पानीपत का युद्ध हुआ था? तो इब्राहिम लोदी और बाबर के मध्य जो है प्रथम पानीपत का युद्ध हुआ था और ये हुआ था पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब हो जाएगा। इसके अलावा पानीपत का दूसरा युद्ध कब हुआ था आप लोग कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। एक सौ पैंसठ नंबर प्रश्न कहता है कि कौन इतावली था जिसने भारत का समुद्री मार्ग खोज करने के लिए चुनौती को स्वीकार किया था? Vasco da Gama, Mohammad इब्न वजीद, कोलंबस या हॉकिंस। तो इसका बच्चों सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, कोलंबस आपका सही है। क्योंकि ये भारत की खोज करने निकला था लेकिन पहुँच गया था अमेरिका में, तो एक प्रकार से चुनौती इसने स्वीकार की थी, लेकिन खोज हो गई वास्को डिगामा द्वारा। तो ध्यान रखेंगे, अमेरिका की खोज कोलंबस ने की थी, वास्को डिगामा ने भारत की खोज की थी, लेकिन कोलंबस निकला था भारत की खोज करने के लिए। तो इसका आंसर सी ऑप्शन बच्चों हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, एक सौ छाछठ नंबर प्रश्न कहता है, प्लासी का युद्ध निम्न में से किसके मध्य हुआ था? सिराजुद्दौला और मुर्शिद खान, रॉबर्ट क्लाइव और सिराजुद्दौला, सिराजुद्दौला और हॉकिंस, रॉबर्ट क्लाइव और मीर जाफर। तो प्लासी का युद्ध सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में हुआ था और ये हुआ था बच्चों रॉबर्ट क्लाइव और सिराजुद्दौला के मध्य, जिसमें सिराजुद्दौला हार गए थे और रॉबर्ट क्लाइव की विजय हुई थी। एक सौ सड़सठ नंबर प्रश्न है, भारत में सहायक संधि किसने लागू की? Lord Dalhousie, Warren Hastings, Lord Wellesley या लॉर्ड क्लाइव। तो भारत में सहायक संधि लागू करने वाले थे Lord Wellesley. Option number C इसका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, एक सौ अड़सठ नंबर, लॉर्ड डलहौजी के द्वारा निम्न में से किस नीति को लागू किया गया था? फूट डालो और शासन करो, सहायक संधि की, विलय नीति की या इनमें से कोई नहीं। तो इनकी नीति थी विलय नीति, जिसको हड़प नीति भी कहा जाता था। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब हो जाएगा। फूट डालो और शासन करो, ये ब्रिटिश सरकार की नीति थी और ये अठारह सौ अट्ठावन के बाद चालू हुई थी। इसके बाद प्रश्न संख्या एक सौ उनहत्तर करते हैं, भारत में सर्वप्रथम रेल व्यवस्था की शुरुआत के बीच प्रारंभ हुई थी। मुंबई से नासिक, मुंबई से पुणे, मुंबई से थाने या कलकत्ता से भुवनेश्वर। तो सबसे पहले जो रेल चली थी वो मुंबई से थाने के बीच में चली थी। ऑप्शन नंबर सी इसका सही है। सत्तर नंबर प्रश्न है, निम्न में से किसके द्वारा अठारह सौ उनतीस में कानून बनाकर सती प्रथा को प्रतिबंधित कर दिया गया? William Charles, William Bentinck, Lord Clive या लॉर्ड कॉर्नवालिस। तो इसका बच्चों राइट आंसर है option number B, William Bentinck द्वारा अठारह सौ उनतीस में सती प्रथा के खिलाफ कानून बनाकर प्रतिबंधित कर दिया गया था और उसमें राजा राम मोहन राय, जो भारत के पुनर्जागरण के अग्रदूत कहलाते हैं, उन्होंने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। इसके बाद एक सौ इकहत्तर नंबर प्रश्न है, ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ देश भर में विद्रोह प्रारंभ करने की योजना कब बनाई गई थी? तो ये अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति की बात कर रहा है और ये बच्चों बनाई गई थी ऑप्शन नंबर सी में इकतीस मई अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को देश भर में जो है क्रांति करने की शुरुआत के लिए डेट निश्चित की गई थी, लेकिन जो अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति थी वो पहले ही हो जाती है डेट से पहले, इसलिए देखा जाए तो एक सबसे महत्वपूर्ण कारण बन जाता है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की विफलता का। तो अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति की शुरुआत इकतीस मई अठारह सौ सत्तावन को करने की बात की गई थी। इसके बाद बच्चों क्वेश्चन नंबर एक सौ बहत्तर है, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह में शहीद होने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था? भगत सिंह, मंगल पांडे, कुंवर सिंह, तात्या टोपे। तो पहला व्यक्ति था मंगल पांडे। ऑप्शन नंबर इसका बी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। एक सौ तिहत्तर नंबर प्रश्न है, भारतीय संविधान को कब लागू किया गया था? तो इसका आंसर तो आप सभी को पता होगा, 26 जनवरी 1950 को भारतीय संविधान लागू हुआ था और 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को ये जो है बनकर तैयार हो चुका था। चौहत्तर नंबर प्रश्न कहता है कि निम्न में से कौन सा वाक्य गलत है? तो कौन सा वाक्य गलत है इसको ध्यान से पढ़िए। भारतीय संविधान विश्व का सबसे लंबा और लिखित संविधान है, ये सही है। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद संविधान सभा के अध्यक्ष के रूप में निर्वाचित हुए थे, ये भी आपका सही है। संविधान सभा में एक ही, एक भी महिला को शामिल नहीं किया गया था, ये आपका कथन गलत है क्योंकि संविधान सभा में महिलाएँ भी शामिल थीं। और डी ऑप्शन कहता है कि प्रारूप समिति के अध्यक्ष डॉक्टर बी आर अंबेडकर थे, तो ये तो कथन सही है। तो इसका बच्चों राइट आंसर हो जाएगा option number C, C is the right answer. पचहत्तर नंबर प्रश्न है, लोकसभा का चुनाव प्रत्येक वर्ष में होता है, तीन वर्ष, पाँच वर्ष, प्रत्येक वर्ष या किसी भी समय। तो लोकसभा का चुनाव पाँच वर्ष के लिए होता है और प्रत्येक पाँच वर्ष बाद लोकसभा का चुनाव देखने को मिलता है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एक सौ छिहत्तर है, राज्यसभा के कुल 250 सदस्यों में से कितने सदस्यों को राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत किया जाता है? दो सौ अड़तीस, बारह, चौबीस या सौ। तो बारह सदस्यों को राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत किया जाता है। ऑप्शन नंबर बीस का सही जवाब हो जाएगा। एक सौ सतहत्तर नंबर प्रश्न कहता है, राज्यसभा के सभापति के रूप में कौन कार्य करता है? तो ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। राज्यसभा के पदेन सभापति के रूप में राष्ट्रपति सॉरी उपराष्ट्रपति जो है काम करता है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब हो जाएगा। अठहत्तर नंबर प्रश्न है, कानून बनाने से पहले किसी विधेयक को कितनी बार पढ़ना आवश्यक होता है? एक बार, दो बार, तीन बार या चार बार? तो तीन बार जो है पढ़ना जरूरी होता है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही है। एक सौ उन्यासी नंबर प्रश्न कहता है कि आई एस आई का चिन्ह किस उत्पाद के लिए प्रयोग किया जाता है? आई एस आई आपने वस्तुओं पर देखा होगा, ये एक प्रकार से मार्क होता है, चिन्ह होता है। ये जो है घरेलू उत्पादों पर इस्तेमाल किया जाता है। ऑप्शन नंबर बीस का सही जवाब हो जाएगा। तो मतलब जिन उत्पादों पर या जिन वस्तुओं पर आई एस आई मार्क लगा होता है वो ऑथेंटिक चीज़ें होती हैं, अच्छी चीज़ें होती हैं, क्वालिटी वाली वस्तुएं होती हैं। एक सौ अस्सी नंबर प्रश्न है, निम्न में से कौन आपराधिक मामले नहीं है? शारीरिक नुकसान, चोरी डकैती, हत्या या भूमि मामले। तो इसका बच्चों सही आंसर है जो भूमि मामले होते हैं ये आपराधिक मामले नहीं होते। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। तो ये बच्चों रहे सामाजिक विज्ञान के पैंतीस प्रश्न मॉडल पेपर के माध्यम से। इन पैंतीस प्रश्नों में से आपके कितने क्वेश्चन सही हुए हैं कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।